Welcome to my channel Mother Love and Care. आज मैं आपके साथ एक बादाम की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो आपके बच्चे के लिए काफ़ी हेल्दी ऑप्शन है। हमें सबसे पहले 10 से 12 बादाम की ज़रूरत होगी, जो कि हम चाहें तो ओवरनाइट भी सोक कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली गर्म पानी में आप उसे 10 से 12 मिनट के लिए 15 मिनट के लिए सोक करके रख दीजिए। वो पानी से निकालें और उसका छिलके को रिमूव कर लें। आप अपने पसंद का कोई भी दूध इस्तेमाल कर सकती हूँ, वो गाय का दूध भी हो सकता है और या फिर आपके अपने चॉइस पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा दूध बच्चे को पिलाती हैं। बादाम और दूध को तब तक मिक्सर में अच्छे से पीस लें कि इसमें कोई लम्स ना हो और सुनिश्चित कर लें कि बादाम आपका बढ़िया से पिस गया हो। अब एक सॉस पैन लें, उसमें बचा हुआ 2 कप दूध डालें और उसे धीमी आंच पर गर्म करें और इसमें उबाल आने दें। इससे स्वाद बढ़ाने में मदद मिलेगी। जितना ज़्यादा उसकी थिक होगी उसका टेस्ट बढ़ेगा। अब आपका दूध उबल चुका है। दूध को उबलने के बाद पीसे हुए बादाम के पेस्ट को आप सॉस पैन में डालिए। अगर आप चाहें तो उसमें मिठास के लिए थोड़ा शुगर भी ऐड कर सकती हैं। अब आँच को धीमी कर दें और इस मिश्रण को कुछ मिनटों तक पकने दें और थोड़ा गाढ़ा हो जाए तब तक पकाते रहें। ये हमारे दूध को मलाईदार बनाने में मदद करेगी। टेस्ट को और इन्हेंस करने के लिए आप इसमें चाहें इलायची पाउडर और केसर भी मिला सकती हैं। बादाम के दूध का मज़ा लीजिए और ये एक अच्छा विकल्प है और आप अपने बच्चे को मिल्क पिला सकती हैं और बादाम का भी स्वाद मिलेगा इसमें। And thank you so much for watching my video. Please do like, share and subscribe my video. Thank you so much.